Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको belt collar top with puff sleeve बनाना बताऊंगी। तो उसके लिए मैंने ये डेढ़ मीटर रेयन का फैब्रिक लिया हुआ है। आप इसे अपनी पसंद से किसी भी फैब्रिक में से बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम टॉप पार्ट की कटिंग करेंगे। तो फैब्रिक को मैंने फोर फोल्ड करके बिछाया हुआ है। जो मेरी साइड है वो इसकी बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो इसकी खुली हुई साइड है। इस तरह से मैंने इसे फोर लेयर में बिछाया हुआ है। और देखिए इसकी जो लंबाई है वो मैंने 26 इंच की रखी है। इसकी लंबाई हमारी 25 इंच की रेडी होगी। आप अपनी पसंद से लंबाई कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। अभी ऊपर से शोल्डर के लिए हमें साढ़े सात इंच पर निशान लगाना है, क्योंकि हम इसमें कॉलर नेक बनाने वाले हैं तो शोल्डर हमें साढ़े सात इंच का लेना है। और आर्म होल की लंबाई के लिए भी हमें साढ़े सात इंच पर ही निशान लगाना है। साढ़े सात इंच पर निशान लगाते हुए एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। जितना हमने शोल्डर लिया है उतना ही हमें आर्म होल भी लेना है। अब यहाँ से हम चेस्ट का मेज़रमेंट लेंगे। तो आपकी चेस्ट का जो भी मेज़रमेंट हो उसका चौथा भाग करना है और उसमें हमें दो इंच ऐड कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो मैंने ग्यारह इंच पर निशान लगाया है। चेस्ट का फोर्थ पार्ट करना है और दो इंच एक्स्ट्रा लेना है सिलाई मार्जिन के लिए। अभी बैक आर्म होल के लिए हमें डेढ़ इंच पर निशान लगाना है और फ्रंट आर्म होल के लिए एक इंच पर निशान लगाना है और दोनों निशानों पर हमें राउंड शेप ड्रॉ कर देना है फ्रंट और बैक आर्म होल के लिए। अभी ऊपर से एक निशान हम चौदह इंच पर लगाएंगे, जहां से हम कमर का मेज़रमेंट लेते हैं और यहाँ से हमें कमर की चौड़ाई का चौथा भाग करना है और उसमें भी हमें दो इंच ऐड कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो मैंने दस इंच पर निशान लगाया है। अभी देखिए नीचे से हमें हिप की चौड़ाई का चौथा भाग करना है और उसमें भी हमें दो इंच ऐड कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो मैंने साढ़े ग्यारह इंच तक का ही फैब्रिक फोल्ड किया है। तो हिप की चौड़ाई का फोर्थ पार्ट करके दो इंच एक्स्ट्रा लेना है। अभी दोनों निशानों को मिलाते हुए हमें साइड से भी लाइन ड्रॉ कर देनी है। देखिए इस तरह से। अभी गले की चौड़ाई के लिए हमें तीन इंच पर निशान लगाना है, क्योंकि हम इसमें कॉलर नेक बनाने वाले हैं तो गले की चौड़ाई हमें तीन इंच की ही लेनी है। और पीछे की गले की लंबाई के लिए हमें एक इंच पर निशान लगाना है और आगे की गले की लंबाई के लिए हमें तीन इंच पर निशान लगाना है। और दोनों निशानों पर हमें राउंड शेप ड्रॉ कर देना है फ्रंट और बैक नेक के लिए। अभी जहाँ पर हमारी आर्म होल वाली लाइन है वहाँ पर हमें आधा इंच पर निशान लगाना है शोल्डर स्लोप के लिए और एक तिरछी लाइन ड्रॉ कर देनी है। देखिए इस तरह से। अभी सबसे पहले हमें बैक नेक और बैक आर्म होल से इसकी कटिंग कर देनी है। तो जैसे हमने ड्रॉ किया है बिल्कुल वैसे ही हमें इसकी कटिंग कर देनी है।
तो देखिए इस तरह से मैंने कटिंग कर दी है। अभी हम इसमें से एक पार्ट को निकाल देंगे और एक पार्ट को निकालने के बाद हम इसे वापस से डबल फोल्ड कर लेंगे और फ्रंट नेक और फ्रंट आर्म होल की कटिंग कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से मैंने फ्रंट नेक और फ्रंट आर्म होल की भी कटिंग कर ली है। अभी फ्रंट में हम की होल का शेप ड्रॉ करेंगे। तो नीचे हमें साढ़े तीन इंच पर एक निशान लगाना है। जहाँ पर हमारा फ्रंट वाला नेक है वहाँ पर हमें नीचे की तरफ से साढ़े तीन इंच पर एक निशान लगाना है और ऊपर हम कम से कम आधा इंच तक इस तरह से निशान लगाते हुए राउंड शेप ड्रॉ कर लेंगे। अभी देखिए हम इसके लिए पट्टी भी साथ में ही कट कर लेंगे। तो ये जो एक्स्ट्रा फैब्रिक था इसे हमें डबल फोल्ड कर लेना है और इसी के नीचे रख देना है। तो ध्यान रहे बंद वाली साइड पर ही हमारी बंद वाली साइड होनी चाहिए। उसके बाद जैसा शेप हमने ड्रॉ किया है बिल्कुल वैसा ही शेप हमें कट कर देना है। देखिए इस तरह से तो हमारी पट्टी भी साथ ही साथ में कट हो जाएगी। अभी एक से डेढ़ इंच का मार्जिन छोड़ते हुए हमें इसकी कटिंग कर देनी है। तो देखिए हमारी पट्टी भी कट हो चुकी है और आप देख सकते हैं कुछ ये इस तरह से नजर आएगी। और देखिए फ्रंट का नेक कुछ इस तरह से नज़र आएगा। अभी हम स्लीव की कटिंग करेंगे। तो इसमें मैं puff sleeve बनाने वाली हूँ। तो फैब्रिक को मैंने फोर फोल्ड करके बिछाया हुआ है। जो मेरी साइड है वो इसकी बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो इसकी खुली हुई साइड है। और स्लीव की जो लंबाई है वो मैंने बारह इंच की रखी है। हम एल्बो तक की ही स्लीव बनाने वाले हैं। और देखिए इसकी जो चौड़ाई है वो मैंने दस इंच की रखी है, क्योंकि हम ऊपर की तरफ से तीन चार प्लेट्स लगाएंगे तो दस इंच की चौड़ाई मैंने रखी है। अभी कैप स्लीव की लंबाई के लिए हमें तीन इंच पर निशान लगाना है। बंद वाली साइड से भी हमें तीन इंच पर निशान लगाना है। तीन इंच पर निशान लगाते हुए एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। अभी देखिए खुली हुई साइड से हमें दो इंच पर निशान लगाना है सिलाई मार्जिन के लिए और इसमें हमें स्लीव का शेप ड्रॉ कर देना है। जैसे हम नॉर्मल स्लीव का शेप ड्रॉ करते हैं बिल्कुल उसी तरह से। तो देखिए इस तरह से मैंने स्लीव का शेप ड्रॉ कर दिया है। अभी देखिए नीचे से जितनी भी आपकी स्लीव की चौड़ाई है उसमें दो या फिर तीन इंच आपको एक्स्ट्रा लेना है, क्योंकि नीचे से हम इलास्टिक लगाने वाले हैं। तो मेरी जो स्लीव की चौड़ाई है वो साढ़े पाँच इंच की है, तो दो इंच मैंने एक्स्ट्रा रखा है। तो टोटल इस तरह से मैंने साढ़े सात इंच पर या फिर आप आठ इंच पर भी निशान लगा सकते हैं। और साइड से भी हमें लाइन ड्रॉ कर देनी है। अभी हमें इसकी कटिंग कर देनी है।
तो देखिए इस तरह से मैंने स्लीव की भी कटिंग कर दी है और ये हमारी दो स्लीव है। अभी देखिए सबसे पहले जो हमारा फ्रंट वाला पार्ट है उसका जो की होल हमने कट किया है उसे हम रेडी करेंगे। तो देखिए ये जो हमने पट्टी कट की है उसे हमें सीधी साइड से ही इसे की होल के ऊपर रखते हुए इसमें सिलाई लगानी है। उसके बाद पट्टी की जो बॉर्डर है उसे हम पहले फोल्ड कर लेंगे और इसके ऊपर सिलाई लगाकर पट्टी को हमें उल्टी साइड पर पलट देना है। तो देखिए मैंने पट्टी को अटैच कर लिया है। उल्टी साइड से बाद में हम इसमें हैंड स्टिच कर देंगे। उसके बाद देखिए फ्रंट वाला पार्ट हमें सीधा रखना है और उसके ऊपर बैक वाला पार्ट हम उल्टा रखेंगे और इसके शोल्डर जॉइंट कर लेंगे। तो देखिए मैंने इसके शोल्डर जॉइंट कर लिए हैं। अभी हम इसमें स्लीव अटैच करेंगे। तो कॉर्नर से ही यानी कि किनारे से ही हम स्लीव को लगाना शुरू करेंगे और बिल्कुल सेंटर में हमें इसमें तीन से चार प्लेट्स लगानी है, क्योंकि हमने दस इंच की चौड़ाई रखी थी तो हमारी तीन से चार प्लेट्स ही आएंगी। तो बिल्कुल सेंटर में इस तरह से हमें तीन से चार प्लेट्स लगा देनी है। जैसे आपकी स्लीव एडजस्ट होती है उतनी आपको प्लेट्स लगा देनी है और इसमें सिलाई लगा देनी है। उसके बाद जो नीचे वाली बॉर्डर है उसे हमें बिल्कुल बारीक सी डबल फोल्ड करना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है। और इसी तरह से दूसरी साइड के आर्म होल के ऊपर भी हम स्लीव को अटैच कर लेंगे। सेंटर में हमें बिल्कुल तीन से चार प्लेट्स लगाकर स्लीव को अच्छे से एडजस्ट कर लेना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है। देखिए इस तरह से। उसके बाद जो स्लीव की किनारे वाली बॉर्डर है उसे हमें बिल्कुल बारीक सी डबल फोल्ड करना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है। तो देखिए मैंने स्लीव को अटैच कर लिया है और इस तरह से मैंने सेंटर में प्लेट्स लगा दी है और इसकी जो किनारी है उसे भी मैंने फोल्ड कर लिया है। तो मैंने दोनों ही साइड की बॉर्डर को फोल्ड कर लिया है और दोनों ही स्लीव को मैंने अटैच कर लिया है। अभी देखिए हमें इस स्लीव को उल्टा करना है और नीचे से ऊपर की तरफ हमें दो इंच पर इस तरह से एक निशान लगाना है। पूरी ही जितनी हमारी स्लीव की चौड़ाई है वहाँ पर हम इस तरह से दो इंच पर निशान लगाकर एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। तो ध्यान रहे ये निशान हमें उल्टी साइड से ही लगाना है। उसके बाद देखिए इस तरह से मैंने ये पतला इलास्टिक लिया हुआ है और इलास्टिक की लंबाई आपको उतनी लेनी है जितनी आपकी पूरी स्लीव की चौड़ाई है, उसमें दो इंच आपको कम का इलास्टिक लेना है। तो मेरी जो स्लीव की चौड़ाई है वो दस इंच की है, तो मैंने आठ इंच का इलास्टिक लिया है। अभी जो हमने लाइन ड्रॉ की है उसके ऊपर हमें इलास्टिक को इस तरह से खींचना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगानी है। तो इलास्टिक को हम खींचेंगे तो इसकी गैदर्स बन जाएगी। और इसी तरह से दूसरी स्लीव के ऊपर भी हम दो इंच पर निशान लगाते हुए लाइन ड्रॉ करते हुए इलास्टिक को अटैच कर लेंगे।
तो देखिए मैंने इलास्टिक को अटैच कर लिया है दोनों ही स्लीव के ऊपर और आप देख सकते हैं किस तरह से इसकी गैदर्स बनी है। अभी हम इसके कॉलर अटैच करेंगे तो उसके लिए मैंने देखिए ये दो पट्टियाँ जॉइंट की हुई है। अगर आपके पास पूरी एक ही लंबी पट्टी निकलती है तो आपको एक ही पट्टी निकाल लेनी है। और इसकी जो चौड़ाई है वो मैंने तीन इंच की रखी है और इसकी जो लंबाई है वो कम से कम हमें साठ इंच या फिर सत्तर इंच की तो रखनी ही है। साठ इंच की लंबाई भी आप रख सकते हैं। उसके बाद देखिए पट्टी को हम इस तरह से डबल फोल्ड कर लेंगे और बिल्कुल सेंटर में हमें एक छोटा सा कट लगा देना है। ध्यान रहे बिल्कुल छोटा सा ही हमें कट लगाना है, बिल्कुल सेंटर में ही। देखिए इस तरह से पूरी ही पट्टी के बिल्कुल सेंटर में हमें एक छोटा सा कट लगाना है। उसके बाद देखिए ये जो हमारा टॉप वाला पार्ट है उसके भी बैक साइड में बिल्कुल सेंटर में हम एक निशान लगा लेंगे। तो ये निशान हमें सीधी साइड से ही लगाना है। उसके बाद पट्टी का सेंटर और बैक वाले पार्ट का सेंटर अच्छे से मिलाना है और इस तरह से पट्टी में हमें सिलाई लगा देनी है। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं बिल्कुल उसी तरह से फ्रंट वाले नेक तक हम इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे। तो देखिए इस तरह से मैंने इसके ऊपर सिलाई लगा दी है। अभी हमें पट्टी को किस तरह से फोल्ड करते हुए सिलाई लगानी है वो मैं आपको अच्छे से बताती हूँ। तो देखिए यहाँ तक जहाँ पर हमारा की होल है वहाँ तक हमने पट्टी को अटैच किया है। तो यहीं से हमें पट्टी को इस तरह से उल्टी साइड पर फोल्ड करना है। ध्यान दीजिएगा इस पट्टी को हम इस तरह से उल्टी साइड पर फोल्ड करेंगे और उल्टी साइड पर फोल्ड करने के बाद देखिए इसे किनारे पर पहले हमें एक तिरछी सिलाई लगानी है। किनारे पर इस तरह से हम तिरछी सिलाई लगाएंगे। उसके बाद हमें पूरी पट्टी में सीधी सिलाई लगानी है। तो ध्यान रहे जहाँ तक हमारा की होल है यानी कि जहाँ तक हमने पट्टी ये वाली अटैच की है फ्रंट वाले नेक तक, वहीं तक हमें इसमें सिलाई लगानी है। ये ये जो हमारा की होल है बिल्कुल वहीं तक हमें पट्टी को उल्टी साइड पर फोल्ड करना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगानी है पूरी ही पट्टी में। और किनारे पर हम एक तिरछी सिलाई लगाएंगे। इसी तरह से हमें दूसरे साइड पर भी पट्टी में सिलाई लगानी है। जैसे यहाँ पर हमने सिलाई लगाई है तो पट्टी को इस तरह से उल्टी साइड पर फोल्ड करना है और की होल से हमें सिलाई लगानी है और किनारे पर हमें इसमें तिरछी सिलाई लगा देनी है। इस तरह से पूरी ही पट्टी में हमें सिलाई लगानी है। तो देखिए मैंने इसमें सिलाई लगा दी है और किनारे पर मैंने तिरछी सिलाई लगाई है। तो जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हमें कट कर देना है। देखिए इस तरह से एक्स्ट्रा फैब्रिक हम कट कर लेंगे। उसके बाद हमें पट्टी को सीधी साइड पर पलट देना है। किसी भी नुकीली चीज़ से आप पट्टी को बहुत ही आसान तरीके से सीधी साइड पर पलट सकते हैं। तो इस तरह से हमें पट्टी को सीधी साइड पर पलट देना है और पलटने के बाद आप चाहे तो इसके ऊपर प्रेस भी लगा सकते हैं। और इसी तरह से दूसरी साइड की पट्टी को भी हमें जो किनारे वाली साइड है वहाँ पर एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेना है। उसके बाद हमें पट्टी को सीधी साइड पर पलट देना है।
तो देखिए इस तरह से मैंने पलट दिया है दोनों ही साइड की पट्टी को। अभी आप चाहे तो यहाँ पर प्रेस लगाकर भी पट्टी को सेट कर सकते हैं। उसके बाद देखिए अभी ये हमारा बीच वाला पार्ट जो बाकी रह गया है स्टिच करने का, उसे हम सिलाई लगाएंगे। तो देखिए दोनों साइड पर हमने पट्टी को तो इस तरह से अटैच कर लिया है। अभी ये जो हमारा बीच वाला पार्ट है तो इसकी जो बॉर्डर है उसे हमें आधा इंच तक इस तरह से अंदर की तरफ फोल्ड करना है और जो हमारी अंदर वाली सिलाई है उसे हमें इसी पट्टी के नीचे दबाना है और पूरे ही राउंड में हमें इसके ऊपर सिलाई लगा देनी है। तो ध्यान रहे जो हमारी अंदर वाली सिलाई है उसे हमें इस पट्टी के नीचे दबाना है और इसकी बॉर्डर को फोल्ड करते जाना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगानी है। तो बहुत ही आसानी से हमारी सिलाई लग जाती है। तो देखिए इस तरह से मैंने सिलाई लगा दी है और ये हमारी कॉलर वाली पट्टी बिल्कुल फिनिशिंग से लग चुकी है और पट्टी की किनारे पर भी मैंने एक एक सिलाई लगा दी है दोनों ही साइड से। देखिए इस तरह से दोनों साइड से मैंने किनारे पर भी एक एक सिलाई लगा दी है। उस तो देखिए इस तरह से हमारी दोनों ही साइड की किनारे वाली पट्टी बहुत ही फिनिशिंग से लग गई है। उसके बाद हम इसे बाद में टाई अप करेंगे। पहले हमें टॉप पार्ट को उल्टा कर देना है और स्लीव में हमें सिर्फ आधा इंच का ही गैप रखना है और नीचे से हमें दो इंच का गैप रखते हुए इसकी फिटिंग कर लेनी है। इसी तरह से दूसरी साइड पर भी स्लीव में सिर्फ आधा इंच का गैप रखेंगे और नीचे दो इंच का गैप रखते हुए हमें इसकी फिटिंग कर देनी है। उसके बाद जो नीचे वाली बॉर्डर है उसे हमें सिंपली डबल फोल्ड कर लेना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है। तो देखिए मैंने इसकी फिटिंग कर ली है दोनों ही साइड से और नीचे की जो बॉर्डर है उसे भी मैंने डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा दी है। देखिए अभी देखिए ये जो पट्टी हमने लगाई हुई है इसे आप दो तरीके से टाई अप कर सकते हैं। चाहे तो आप इसे बिल्कुल सेंटर में भी टाई अप कर सकते हैं या फिर आप इसे थोड़ा सा साइड में भी टाई अप कर सकते हैं। दोनों ही तरीके से आप इस पट्टी को इस तरह से टाई अप कर सकते हैं। तो ये बहुत ही सुंदर लगती है। और इसी के साथ ही हमारा belt collar top बनकर रेडी हो चुका है और यह है इसका final look. So friends, I hope आपको आज का ये ट्यूटोरियल पसंद आया होगा। अगर आपको आज का ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। और अगर अभी तक आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में उस बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। और आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरा ये वीडियो देखने के लिए thank you so much guys.